हेलो बच्चों, welcome to Centum Academy YouTube channel, जहां पे मिलता है आपको जेन्युइन कंटेंट। तो आज आर्ट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग में हम लेके आए हैं वेक्टर का एक क्वेश्चन। तो आइए पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले, if the shortest distance between the lines, तो दो लाइन की इक्वेशन दी रखी गई है, is x, then cos inverse cos root six x is equal to which of the following options। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन सेटर है उसने वेक्टर्स, थ्री डी, थ्री डीज और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को मिला के क्वेश्चन बनाया है। चलिए, प्रयास तो अच्छा है, देखते हैं क्वेश्चन में कितना दम है। तो दोस्तों, जब बात आती है डिस्टेंस बिटवीन टू लाइंस की, तो लाइंस हमको मालूम है दो लाइन तीन कैटेगरी में गिरते हैं, या तो दोनों पैरेलल होंगे। अगर पैरेलल होंगे तो उनका जो डायरेक्शन कोसाइंस का जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है वो सेम होता है। तो ये जो टर्म होता है, जो लैम्डा वन और लैम्डा टू के साथ जो वेक्टर जुड़े हुए हैं वो लाइन के डायरेक्शन को बताते हैं। तो अगर लाइन पैरेलल होता तो ये दोनों वेक्टर्स प्रोपोर्शनल होते हैं, पर यहाँ दोनों प्रोपोर्शनल नहीं है। तो या तो ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं या तो दोनों SKEW हैं। इंटरसेक्ट मतलब क्या? मतलब अगर आप दोनों को आगे बढ़ाएं, दोनों वेक्टर्स को, दोनों लाइन को आगे बढ़ाएं, तो कहीं ना कहीं जाके वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मतलब वो कोप्लेनर हैं। और या तो यो, ये दोनों लाइन नॉन कोप्लेनर हैं, मतलब ये दोनों इंटरसेक्ट कर नहीं रहे हैं, SKEW LINES की तरह बिहेव कर रहे हैं। SKEW LINES जैसे कि आप रोड और फ्लाईओवर देखते हैं, ये दोनों लाइन है पर ये कभी इंटरसेक्ट नहीं करते। तो आइए देखते हैं इनमें से कौन सा दोनों केस है। अगर ये कोप्लेनर है, कहीं ना कहीं जाके इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो SHORTEST DISTANCE जीरो आ जाएगा। और अगर ये SKEW LINES है, मतलब ये इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो हमारा SHORTEST DISTANCE एक नॉन जीरो वैल्यू होगा। तो आइए देखते हैं। तो इस, इस केस में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग लाइन के दो जो पॉइंट्स दिए गए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारे पास जो लाइन दिया हुआ है उसमें ये एक पॉइंट है उस लाइन के ऊपर, ओके। और उसी प्रकार से ये भी रेड वाले से जो मैं दिखा रहा हूँ वो भी एक पॉइंट है दूसरे लाइन के ऊपर। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इन दोनों पॉइंट्स को ले लेंगे, ए वन ए टू कहते हैं इनको। तो ए वन ए टू क्या है हमारा, ए वन ए टू है I cap plus two J cap plus three K cap, और ए टू है two I cap four J cap plus five K cap, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, A one minus A two vector निकाल लेंगे। ए टू माइनस ए वन भी आप कर सकते हैं, डजेंट मेक एनी डिफरेंस। तो ये हो जाएगा minus I minus two J minus two K, ठीक है। फिर हम लोग क्या करते हैं, फिर हम लोग ये जो दोनों डायरेक्शन वेक्टर्स हैं, आइए डायरेक्शन वेक्टर्स को भी लिख लेते हैं। तो बी वन और बी टू हमारे दो डायरेक्शन वेक्टर्स हैं, two I cap three J cap plus four K cap, और जो बी टू वेक्टर है हमारा वो है three I cap four J cap plus five K cap, ठीक है। तो जो SHORTEST DISTANCE होता है दोस्तों, जो SHORTEST DISTANCE होता है, SHORTEST DISTANCE हम लोगों ने पढ़ा ही है, is nothing but it's the projection of is the projection of A one minus A two in the direction of in the direction of the cross product of B one and B two. ठीक है, तो B one B to के क्रॉस प्रोडक्ट में अगर हम A one minus A two का प्रोजेक्शन ले लें, शैडो ले लें, तो वो शैडो बेसिकली हमारा SHORTEST DISTANCE हो जाता है। हालांकि मैं इसको आपको दिखाने की भी कोशिश करूंगा थ्री डी ज्योमेट्री के थ्रू। तो यहाँ पे B one cross B two निकालने के लिए हमें क्रॉस प्रोडक्ट निकालना पड़ेगा। क्रॉस प्रोडक्ट निकालने का तरीका हम सबको मालूम है। हम लोग एक डिटर्मिनेंट बनाते हैं जिसमें पहला रो होता है the unit vectors I cap J cap K cap, दूसरा रो होता है the components of B one, तीसरा रो होगा आपका कंपोनेंट्स ऑफ बी टू। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या निकल के आता है। So I cap 15 minus 16 minus 1 minus J cap 10 minus 12 minus 2 and plus K cap 8 minus 9 which is minus 1। So ये आता है आपका minus I cap plus two J cap minus K cap. ठीक है, तो A one minus A two यहाँ पे हमें मिल चुका है, B one cross B two यहाँ पे हमें मिल चुका है। तो आइए हम लोग निकालते हैं SHORTEST DISTANCE। SHORTEST DISTANCE के लिए क्या करना पड़ेगा? प्रोजेक्शन। यहाँ देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, projection of A one minus A two in the direction of B one cross B two. तो SHORTEST DISTANCE के लिए हमें projection of A one minus A two in the direction of B one cross B two, मतलब क्या दोस्तों, मतलब ये कि हमें A one minus A two का डॉट प्रोडक्ट लेना पड़ेगा with the unit vector along B one cross B two. जरा ये मत भूलिएगा, ये महंगा पड़ सकता है। तो अगर आपको प्रोजेक्शन लेना है तो आपको डॉट प्रोडक्ट लेना पड़ेगा unit vector along the along the B one cross B two vector. ठीक है, तो चलिए ले लेते हैं, क्या दिक्कत है इसमें। A one minus A two क्या था, मुझे बहुत भूलने की आदत है, minus I minus two J minus two K. तो ये हमारा A one minus A two vector था। B one cross B two तो ऊपर ही लिखा हुआ है, minus I plus two J minus K divided by modulus of it. Modulus of it होगा one square two square one square, जो कि एक्चुअली रूट सिक्स आएगा। तो आइए देखते हैं, इसकी वैल्यू आएगी वन माइनस फोर प्लस टू। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़, कभी कभी आंसर नेगेटिव भी आ सकता है, तो मॉड लेना ना भूलें। ठीक है, मॉड मतलब उसको पॉजिटिव करने के लिए मॉड, ये वेक्टर का मॉडुलस या मैग्नीट्यूड वाला मॉड नहीं है, ये है उसको पॉजिटिव करने के लिए जो मॉड चाहिए। तो यहाँ पे हमें मॉड की ज़रूरत तो पड़ेगी, तो ये आ जाएगा one by root six units. ठीक है, तब आइए देखते हैं, ये हमारा एक्स का वैल्यू आ गया। तो क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन हमें, तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा है cos inverse cos root six x. ठीक है, तो चलिए आइए निकालते हैं।
Cos inverse cos root six x, root six x means cos inverse cos one, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, कॉस इनवर्स कॉस थीटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि बहुत लोग गड़बड़ करते हैं। कॉस इनवर्स कॉस थीटा, ये थीटा तभी होगा जब थीटा बिलोंग करेगा उसके प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में, मतलब जीरो से पाई के बीच में, ठीक है। तो यहाँ जो वन रेडियन है, ये वन रेडियन की तरह काउंट होगा, वन डिग्री की तरह नहीं होगा, वन रेडियन की तरह होगा। तो वन रेडियन ऑफ कोर्स जीरो से थ्री पॉइंट वन फोर के बीच में ही होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली फॉलो करेगा फॉर्मूला हमारा। तो कॉस इनवर्स कॉस वन क्या हो गया, ये आंसर हो गया वन। तो देखिए आंसर आपका कितनी आसानी से यहाँ निकल के आ रहा है। चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब, और आपको मिलते हैं पांच रुपए। चलिए, तो ये था हमारा मैथमेटिकली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो। अब आइए इसको ज़रा देखते हैं GEOGEBRA की मदद से ये कैसा दिखता है। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं थ्री डी GEOGEBRA कैलकुलेटर के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं दोनों जो लाइंस दिए गए थे हमें वेक्टर फॉर्म पे, उसको मैं यहाँ पे स्केच करूँगा। तो बेसिकली हमारा जो लाइन था वो था आर इक्वल टू, यहाँ पे GEOGEBRA में आर की जगह हम कैपिटल एक्स लिखते हैं, और वो जो पॉइंट जिससे वो पास कर रहा था वो था one comma two comma three plus lambda times. तो GEOGEBRA में लैम्डा की जगह पे हम कोई पैरामीटर टी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप लैम्डा ही लिखो। तो टू कॉमा थ्री कॉमा फोर, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा एक लाइन अपने right side of the screen पे। चलिए अब दूसरा लाइन भी लिख लेते हैं। दूसरा लाइन था हमारा r is equal to two comma four comma five, मतलब वो उसका उसके ऊपर जो पॉइंट्स थी वो था two comma four comma five plus again t times three four five, three four five, ठीक है। तो आपको दोनों यहाँ लाइंस दिख रहे होंगे, मैं थोड़ा सा घुमा के भी दिखा देता हूँ। तो ये दोनों लाइन जाहिर तौर पे SKEW LINES हैं। SKEW LINES हैं, इसका मतलब ये कि दोनों नॉन कोप्लेनर हैं और ये कहीं पे मिल नहीं रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया ये एक रोड और फ्लाईओवर की तरह है, ठीक है। तो इनके बीच हमें SHORTEST DISTANCE निकालना है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं जो पॉइंट है वन कॉमा टू कॉमा थ्री उसको भी दिखाने की कोशिश करूँगा। तो पॉइंट लिखने के लिए नॉर्मली हम लोग जो अपना नॉर्मल ट्रेंड इस्तेमाल करते हैं, कैपिटल ए लिखते हैं और ब्रैकेट में तीनों कोऑर्डिनेट्स लिख देते हैं। दिख रहा होगा आपको यहाँ पे ए, आपको साफ तौर पे यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। अब बी पॉइंट भी लिखते हैं, जो हमारा बी पॉइंट था टू कॉमा फोर कॉमा फाइव, उसे भी लिख डालते हैं। ये देखिए बी पॉइंट आपके दूसरे लाइन पे है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ। पहले लाइन का जो कलर है वो मैं थोड़ा हरा भरा, हाँ चलिए हरे रंग से दिखाता हूं, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, हमें निकालना है cross product of the direction vectors of these two lines, ठीक है। तो क्रॉस के लिए हम क्या करते हैं, हम लोग दो वेक्टर अज्यूम करते हैं। वेक्टर को दिखाने के लिए थ्री डी में, थ्री डी ज्योमेट्री में या GEOGEBRA में कह लीजिए, हम लोग स्मॉल लेटर्स का इस्तेमाल करते हैं। तो टू थ्री फोर जैसे ही मैं लिखूंगा इसको, ये इसको एक वेक्टर की तरह ट्रीट करेगा। हालांकि ये मुझे दिखाना नहीं है तो मैं इसको हाइड कर दूंगा। और डी वेक्टर को भी लिख लेते हैं। डी वेक्टर हमारा है थ्री फोर फाइव, ठीक है। इसे भी मुझे दिखाना नहीं है तो मैं इसको हाइड कर लूँगा, ठीक है। चलिए अब हमें क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ सी और डी दिखाना है, ठीक है। तो क्रॉस प्रोडक्ट के लिए एक ऑलरेडी कमांड है, क्रॉस करके आप लिखोगे और उसके पैरामीटर्स में और उसके इनपुट्स में आप सी और डी वेक्टर लिख दोगे तो आपको एक क्रॉस प्रोडक्ट दिखा देगा, ठीक है। तो देखिए क्रॉस प्रोडक्ट डॉटेड लाइन बन के आ गया। इसके भी कलर को हम तो थोड़ा हरा भरा कर देते हैं, हरा भरा इसमें हम लोग इसको रखते हैं, चलिए डार्क ब्लू कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों हमें निकालना है shortest distance between A and B. तो सबसे पहले एक आप लाइन बना लीजिए कनेक्टिंग ए एंड बी, ठीक है। तो आपको दिख गया होगा कि एक लाइन सेगमेंट बन के आ गई है। अब मैं जरा सा इसको एक डिफरेंट व्यू में लेके जाता हूं। चलिए दोस्तों, अब हमने ग्राफ को ऐसा पोजीशन कर लिया है कि आपको जो लाइन है जो कि बी से पास करता हुआ लाइन है वो आपको एक्चुअली दिख भी नहीं रहा होगा, वो एग्जैक्टली इस पॉइंट बी के पीछे छुपा हुआ है, राइट। इसका मतलब हम लोगों ने अपना व्यू ऐसे कर लिया है ताकि that particular line passing through the point B is going within the plane of our laptop, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करूंगा, ये जो वेक्टर है, ये जो डॉटेड वेक्टर आपको दिख रहा है जो कि हमारा क्रॉस प्रोडक्ट है सी और डी का, उसको ट्रांसलेट करूंगा। ट्रांसलेट मतलब उसको मैं मूव करूंगा। मूव करके मैं उसको ऐसे पोजीशन पे ले आऊंगा जो कि आपको उसके विजुअलाइजेशन में मदद करेगा। तो मैं उसको, उस वेक्टर u को मूव करके ले आता हूं पॉइंट ए की पोजीशन पे, ठीक है। आपको दिख रहा है यहाँ पे। अब ये जो डिस्टेंस है, जब आप बी से ड्रॉप करोगे परपेंडिकुलर इस लाइन के ऊपर, तो ये जो डिस्टेंस आएगा दोस्तों, चलिए मैं आपको डिस्टेंस दिखाने की कोशिश करता हूं यहाँ पे। हाँ, ये जो डिस्टेंस आपको दिखेगा, ये वाला डिस्टेंस दिख रहा है, ये जो डिस्टेंस है ये आपका SHORTEST DISTANCE होगा। This will be your shortest distance, ठीक है। तो बेसिकली क्या करते हैं हम लोग, ए बी का जो ए और बी के बीच का जो डिस्टेंस है उसको प्रोजेक्ट करते हैं। तो ये जो लेंथ आपको दिख रहा है जो हम लोगों ने यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये जो रेड कलर से मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यही तो शैडो है।
A one minus A two का। तो यही शेडो है A one minus A two का on the cross product of C and D. यही डिस्टेंस हमें SHORTEST DISTANCE देता है दोस्तों। तो होपफुली ये वीडियो आपको मददगार साबित हुआ होगा ये विजुअलाइज करने के लिए कि हमारा SHORTEST DISTANCE एक्चुअली दिखता कैसे है थ्री डी ज्योमेट्री में। Thank you so much for watching, keep learning and stay safe.